मेरे हाथ में यह एक एफिडेविट है। Deputy superintendent of police DYSP NV Patel की ये एफिडेविट है और सेशंस कोर्ट गोधरा में यह एफिडेविट फाइल हुई है। गौर से सुनिएगा, मैं यही बात रखूंगा जो इस एफिडेविट में है और एक जिम्मेवार ऑपोजिशन पार्टी के नाते जिम्मेवारी के साथ कुछ ऐसी चीजें जिसको आप सुनेंगे, देश की जनता भी सुनेगी तो चौंक उठेगी, ऐसी कुछ सच्चाई मैं आप सभी के सामने रखने जा रहा हूं। यह एफिडेविट कोर्ट में फाइल हुआ, उसमें जो लिखा है और कुछ सच्चाई आप सब जानते हो कि सुप्रीम कोर्ट के सामने सरकार ने कहा कि नीट की एग्जाम में कोई धांधली नहीं, पेपर लीक नहीं हुआ। भारत सरकार ने, मंत्री ने कह दिया सब चंगासी। Deputy superintendent of police on oath affidavit पे सेशंस कोर्ट में कह रहे हैं कि किस तरह का ये स्कैम था। इन्वेस्टिगेशन के दौरान करोड़ों रुपए मिले हैं, ढेर सारे ब्लैंक चेक मिले हैं उन बच्चों के पेरेंट्स की ओर से जिन्होंने नीट की एग्जाम दी है। Deputy superintendent of police on oath affidavit में कहते हैं कि साहब एक ऐसा स्कैम था कि महाराष्ट्र, ओडिशा और बिहार और स्टेट से, माने जब आप नीट की एग्जाम के लिए एप्लीकेशन डालते हो तो आपके पास एक ऑप्शन होता है कि आप कौन सा सेंटर पसंद करोगे, और अगर उस सेंटर में, एक सेंटर में 300 स्टूडेंट बैठ सकते हैं और एप्लीकेशन 500 की आ गई, तो फिर कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ होता है कि कौन से स्टूडेंट वहां जाएंगे, पर आपको चॉइस मिलती है। तो ये एफिडेविट कहता है कि बिहार, उड़ीसा, महाराष्ट्र और कई राज्यों से जिनके साथ इनको, इनका सेटिंग हो गया, उनसे एडवांस पैसे लिए, एडवांस में ब्लैंक चेक लिया और उनको कहा गया कि आप जब नीट का एप्लीकेशन लिखो उसमें लिखो कि हमें हमारा सेंटर जय जलाराम स्कूल गुजराती मीडियम ही चाहिए। माने आप समझ सकते हो कि गोधरा डिस्ट्रिक्ट में जहां एयरपोर्ट नहीं है सेंटर पे, वहां कोई उड़ीसा से, कोई बिहार से, कोई महाराष्ट्र से एग्जाम देने जा रहा है। क्यों जा रहा है? क्योंकि एक सेटिंग हुई। इस एफिडेविट की बातें मैं कर रहा हूं, हां, मैं मेरा नहीं कह रहा हूं, डीवाईएसपी के एफिडेविट बोल रहा हूं। वहां से लोग आए, सेटिंग ये थी कि आपके बच्चे को 100% मार्क्स मिला के मेडिकल में एडमिशन मिले, तब हम ये ब्लैंक चेक में पैसे भरेंगे। और कौन सी मेडिकल कॉलेज में आप जाते हो उसके रेट थे, इसलिए ब्लैंक चेक, और 10-10 लाख रुपए एडवांस लिए गए थे। तो ये आप समझिए कि क्या मामला था कि जय जलाराम स्कूल में आप गए, आपके बच्चे को कह दिया कि अगर जो आपके पास पेपर आता है उसमें आपको जो आंसर आता है 100% श्योर हो उसको टिक करो, बाकी ब्लैंक छोड़ दो। अच्छा, नीट के बारे में एक और बात आपको बताता हूं कि जैसे हम सब बाकी एग्जाम देते हैं ऐसे नहीं है। नीट के अंदर ओएमआर होता है, ऑप्टिकल मार्क्स रिकग्नाइजेशन शीट। माने एक ऐसा पेपर होता है जिसके अंदर आपको ऑप्शन मिले चार, देश का कैपिटल कौन, कौन सा शहर है करके चार जगह दी होती है, तो आपको दिल्ली लिखना है तो उसके सामने एक स्क्वायर ब्लॉक होता है, उसमें आपको साई से उसको भर देना है। और ये ओएमआर सीट ऐसा होता है कि वो कंप्यूटर रिकग्नाइज करता है। फिर आपने एग्जाम दे दी, फिर कोई ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होगा, कंप्यूटर में वो पेपर डालेंगे, वो कंप्यूटर आपको मार्क्स दे देगा। वो ओएमआर सीट में कहा गया कि आपको जो चीज 100% आती वो लिखो, बाकी खाली छोड़ो। फिर क्या होता है कि आपने एग्जाम दे दी तो एक बैग में सील होते पेपर्स और उसका कुरियर करना होता है।
ये एफिडेविट के हिसाब से मैं नहीं कह रहा हूं, डीवाईएसपी कह रहा है इन्वेस्टिगेशन के बाद कि यहां पे जिनका सेटिंग हुआ था उनके नंबर का लिस्ट था, वो पुलिस ने रिकवर किया, उसके सामने ब्राउन एंड रेड सर्कल किए थे कि इतने स्टूडेंट्स के पैसे आ गए हैं। उस स्टूडेंट्स के नाम के सामने जो एएमआर सीट का सीट नंबर था वो पेपर निकाले, जहां पे इन्होंने नहीं आते थे वो आंसर नहीं भरे थे, वहां ये गुनेगारों ने वहां पे राइट आंसर टिक कर दिए, फिर से बैग को सील किया और कुरियर करके भेज दिया। माने जो 100% माने जितने मार्क्स है उतने 100% मार्क्स क्यों मिले? क्योंकि स्टूडेंट को जितना आता था खुद लिखा 100%, बाकी जो ये और एक्यूज्ड कौन है मैं उसके बारे में आपको बताता हूं। एक्यूज नंबर 1 जो पहला गुनेगार है वो है तुषार रजनीकांत भट्ट। वो नीट परीक्षा के लिए, नीट की एग्जाम के लिए सेंटर सुप्रिंटेंडेंट है और वो जय जलाराम स्कूल जो है, जय जलाराम पे अभी आप बाद में सुनेंगे कि क्या उसका जय जयकार है, वो मैं बताऊंगा आपको। पर ये जो जय जलाराम स्कूल है उसके अंदर वो प्रोफेसर है और उसको नीट का डेप्यूटी सेंटर सुप्रिंटेंडेंट बनाया गया। वो गुनेगार नंबर 1 है। उसके बाद है नंबर 2 पुरुषोत्तम महावीर प्रसाद, वो है पूरे नीट की एग्जाम के लिए सिटी कोऑर्डिनेटर, माने एक ही सेंटर नहीं, जितने सेंटर्स उधर है उनका सिटी कोऑर्डिनेटर है। और वो कौन है? जय जलाराम का प्रिंसिपल है। जय जलाराम याद रखिएगा आप जरा, क्योंकि जय जलाराम की आगे बात आएगी। ये दो मेन एक्यूज्ड ये हुए, फिर 3 और लोग हैं। ये दोनों ने क्या काम किया कि कह दिया, कहलवा दिया कि स्टूडेंट को तुम्हें नहीं आता है वो ब्लैंक छोड़ो। ये दोनों की जिम्मेवारी थी कि पेपर्स बक्से में सील करें और तुरंत कुरियर करें। इन्होंने बक्से में पेपर डाले, फिर सील खोला, सही आंसर्स लिख दी, कर दिए टिक, पैक किया बक्सा और भेज दिया। ये इन्वेस्टिगेशन के बाद ये एफिडेविट में डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस कहते हैं। 3 और लोग पकड़े गए हैं, ये जेल के अंदर हैं ये दोनों लोग, 3 और पकड़े गए हैं।
जिसमें एक है परशुराम बिंदनाथ, एक है विनोद आनंद, और इन दोनों के ऊपर एक है आरिफ वोरा। आरिफ वोरा, इनका काम क्या था कि जो सेटिंग वाले जो स्टूडेंट्स नीट दे रहे हैं उनके माँ-बाप को मिलना है, उनसे एडवांस लेना है और ब्लैंक चेक लेना है। और एक लिस्ट बनी थी कि फला कॉलेज में आपको मिलेगा तो इतना, तो वो ब्लैंक चेक इसलिए कि आपको कहां एडमिशन मिलेगा उसके हिसाब से पैसे भरे जाएंगे। इन तीनों ने ये पैसे इकट्ठे किए। इनके वहां रेड हुई, पांचों के वहां करोड़ों रुपए मिले, ब्लैंक चेक मिले। अब मैं जो ये आरिफ वोरा जनाब है वो क्या है, वो बीजेपी के वाइस प्रेसिडेंट है मोर्चा के, माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के, और उनकी तस्वीरें कहां कहां है। फर्स्ट पार्ट, अ, दिखाइए जरा। ये जो अभी रोकिएगा इसको, ये, अ, सेफ्रन टोपी है जो, वो है गोधरा के एमएलए हैं, बीजेपी के लीडर है, और उनके साथ जो खड़े हैं वो अभी जो जेल में है और जो स्टूडेंट के पैसे लेके आ रहे थे, और बीजेपी के माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के वाइस प्रेसिडेंट भाजपा के, ये आपको जनाब दिख रहे हैं। सेकंड लो, रोको, आ, थोड़ा ऊपर ले सकते हो इसको। प्रधानमंत्री जी के साथ ये इनका प्रोफाइल है। ये अभी जेल में ये जनाब, खाता नहीं खाने देता नहीं के साथ, करोड़ों से कम खाता नहीं, सच बोलने वाले को चैन की रोटी खाने देता नहीं। नेक्स्ट, ये युवा नेता है बीजेपी का, वो पुष्पगुच्छ दे रहे हैं इनको। नेक्स्ट, ये एक्स मिनिस्टर है, बीजेपी के विधायक है, उनके साथ ये जो बीजेपी का कमल वाला जो खेस पहने हुए हैं वो अभी जेल में है, भाजपा के वाइस प्रेसिडेंट माइनॉरिटी डिपार्टमेंट, क्योंकि ये इसको अब ये पूरा लाइसेंस मिल गया है भ्रष्टाचार करने का, क्योंकि कमल वाला खेस पहना है। नेक्स्ट, ये बीजेपी के दफ्तर में इनका सम्मान किया जा रहा है, स्टेट दफ्तर में। रोक लो। इन लोगों ने मिलके पेपर जिन लोगों से लिए, पैसे लिए थे जिनको, उन सभी के पेपर्स निकाले और उसके अंदर टिक करके पूरा काम अपना करके 5 तारीख को ये हुआ था, काम सारा हो गया, बक्सा चला भी गया। 3 दिन बाद कुछ लोगों ने जाके कलेक्टर को कुछ प्रूफ दिए कि साहब ये नीट में धांधली हो रही है और आप क्या कर रहे हो। तब जाके कलेक्टर ने डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर और एक टीम को भेजा। उसके में आया कि हाँ ये सही है कि ऐसा हुआ है, ऐसा लग रहा है। तो एक एफआईआर 8 तारीख को हुई, 8 मई को, और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन हुआ और इन्वेस्टिगेशन में के बाद ये affidavit deputy superintendent of police ने जो लगाई उसमें साफ लिखा है कि इस, इस तरह से ये हुआ और 2 सेंटर में हुआ, सिर्फ एक जगह पे नहीं, दोनों जय जलाराम एजुकेशन के अंदर ही हुआ। उनकी बहुत सारी छोटी-छोटी ब्रांचें हैं। मैंने आपको कहा था कि जय जलाराम को जरा याद रखना। जय जलाराम स्कूल परवड़ी, गोधरा और पडाल थर्मल, इसके दोनों सेंटर पे से इसी तरह के विद्यार्थियों के धांधली के काम हुए। अब ये जो जय जलाराम है उसको सेंटर दिया गया। आप सारी जो कानूनी प्रक्रिया गाइडलाइंस है कि सेंटर किसको मिलता है, वो सारे गाइडलाइंस को ताक पे लगाते हुए मोदी जी की सरकार ने जो एनटीए जो सेंटर देती है संस्था, जिसमें मोदी जी के चहेते लोग बैठे हैं, उन्होंने जय जलाराम एजुकेशन को ये सेंटर दिया, नहीं देना चाहिए थी उनको दिए, एक नहीं एक से ज्यादा दिए। और ये जो जय जलाराम है, मेरे हाथ में एक कागज है, एक ऐसी एजुकेशन चलाने वाली फर्जी फ्रॉड लोग हैं यहां पे कि इनको गवर्नमेंट ने ग्यारह स्टैंडर्ड के लिए क्लास की एक क्लास की मंजूरी दी थी जिसमें ज्यादा से ज्यादा 66 स्टूडेंट रह सकते हैं। वहां उन्होंने साढ़े चार सौ को दाखला दिया। फीस के गुजरात में कानून स्टैंडर्ड है, उससे ज्यादा ले लिए। हाईकोर्ट में पिटीशन हुई इनके खिलाफ और पैंतीस लाख अट्ठाईस हजार का इसे दंड हुआ, पेनल्टी हुई। और ये कागज है जय जलाराम का, उसने लिख के दिया कि हां मेरी गलती थी और पैंतीस लाख अट्ठाईस हजार का दंड यानी पेनल्टी मैं भर रहा हूं। ये कागज वो है। कोई भी प्रूडेंट मैन जहां देश के लोगों की जिंदगी के साथ डॉक्टर्स का नाता होने वाला हो, ऐसे डॉक्टर्स के सिलेक्शन में नीट जैसी एग्जाम के लिए एक ऐसे आदमी को आप सेंटर देंगे क्या कि जो फ्रॉड करता है, जो प्राइवेट है, जिसे कोई लेना देना नहीं, पर यह क्यों मिला, इसको सेंटर क्यों मिला? पार्ट टू दिखाए फोटोग्राफ्स के, आप देखिएगा जरा इसको, रुकिएगा इसको। ये इसकी एक स्कूल है जिसको इनॉग्रेशन करने के लिए मोदी जी की एक जमाने में खास मंत्री इस बार चुनाव जो हार गई, स्मृति ईरानी जी, ये गई है। इसको ऊपर थोड़ा कर सकते हो भाई? कैन पिक्चर थोड़ा ऊपर आ सकता है? नहीं, फर्स्ट हाँ, ये है। दूसरे उत्तर प्रदेश के गवर्नर आनंदीबेन पटेल, इसके नीचे है एजुकेशन मिनिस्टर भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा और जय जलाराम का मेन आदमी है जो ट्रस्ट का अध्यक्ष है, चेयरमैन ऑफ द ट्रस्ट, उसका फोटो नीचे है। ये जय जलाराम है। आगे बढ़ो। ये चेक की आदान प्रदान हो रहा है मोदी जी के साथ। ये जो यहां है, ये माशे, ये ट्रस्ट के मेन पर्सन है, चेयरमैन है ये। और ये मोदी जी है, जरूरत से ज्यादा जो हंसता हुआ चेहरा इधर है। आगे बढ़ो। ये स्मृति जी के पास ये जय जलाराम के चेयरमैन बैठे हुए हैं बगल में।
जिसका नाम है दीक्षित पटेल। ये यहाँ जो स्मृति जी के लेफ्ट हैंड पे हैं। आगे बढ़ो। ये स्मृति जी को स्मृति चिन्ह मिल रहा है। आगे बढ़ो। ये दूसरे भाजपा के मंत्री हैं, ये स्कूल के चेयरमैन, अ, अ, जय जलाराम के चेयरमैन इनको तस्वीर दे रहे हैं बुला के। आगे बढ़ो। ये भी डिंडोर है, ये भी, अ, बीजेपी के बड़े नेता और, अ, भाजपा सरकार के मंत्री हैं। और ये जय जलाराम के चेयरमैन इनको भी, अ, फोटो गिफ्ट कर रहे हैं। आगे बढ़ो। ये है एजुकेशन मिनिस्टर थे उस वक्त पे भाजपा के, अ, भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा एजुकेशन मिनिस्टर हैं। ये जय जलाराम के चेयरमैन है जो इनके साथ सूट बूट में सज हैं वो। आगे बढ़ो। ये गुजरात के मुख्यमंत्री है भाजपा के विजय रूपानी जी, और ये जय जलाराम के चेयरमैन हैं। आगे बढ़ो, शायद लास्ट होगा। हाँ, ये विजय रूपानी जी चीफ मिनिस्टर थे उस वक्त पे, भाजपा के नेता। उधर राइट साइड में आप देख सकते हो कि जय जलाराम के चेयरमैन हैं, उसके पास में बगल में खड़े हैं वो एजुकेशन मिनिस्टर हैं। आगे शायद लास्ट होगा, ठीक है। तो इस जय जलाराम को सेंटर क्यों मिला ये आपको पता चल गया होगा। आप थोड़ा सा गूगल गुरु में जाएंगे तो भाजपा को डोनेशन देने वाले लोगों में आपको जय जलाराम एजुकेशन ट्रस्ट भाजपा को डोनेशन देने वाले लोगों में उस लिस्ट में मिल जाएगा। मैंने ढूंढ निकाला है, पर जहां जाओ पन्ने पन्ने पे जय जलाराम मिलता है। पैसे देते हैं भाजपा को। ये चाल चलन और चरित्र भारतीय जनता पार्टी का मैंने आपके सामने रखा है। मेरे कुछ सवाल है।
पूरी तरह से जानकारी थी। 5 मई को एग्जाम हुई, 8 मई को कलेक्टर के पास पूरी डिटेल्स आई, कुछ सीसीटीवी फुटेज और दिक्कत, चीजें भी मिली। सीसीटीवी फुटेज में मिला कि ये जो accused number and 1 and 2 जय जलाराम वाले हैं, जिनको बैग में सील करके कुरियर करना था, वो एक रेस्टोरेंट पे रुकते हैं। That is also part of this affidavit. और वहाँ सीसीटीवी फुटेज में से प्रूफ मिले, बक्सा खोला, नंबर वाले सीट्स निकाले, ओएमआर सीट्स, जहाँ ब्लैंक स्टूडेंट ने छोड़ा था वहाँ राइट राइट सही जवाब लिख दिया, बक्सा सील किया और कुरियर किया। ये जानते हुए भी सुप्रीम कोर्ट के सामने सरकार ने झूठ कहा कि नीट में कोई धांधली नहीं हुई है, तो it's a contempt of court, it's a serious contempt of court. Honourable Supreme Court भी इसका जरूर संज्ञान लेगी, मैं मानता हूँ। पर मेरा पहला सवाल यह है कि झूठ सरकार सुप्रीम कोर्ट के सामने क्यों बोली? This is my first question. मेरा दूसरा सवाल है कि जहाँ पे भाजपा की ही सरकार है, ऐसे गुजरात में जब deputy superintendent of police on oath sessions court के सामने कहते हैं कि इस तरह से इस मॉडेस्ट ऑपरेटिव के साथ इन इन अक्यूज्ड ने ऐसा धांधली की है, करोड़ों रुपए और ब्लैंक चेक भी मिले हैं, वो लिखा है इसमें, किस तरह से स्टूडेंट के ओएमआर सीट भरे गए वो भी लिखा है। ये जानने के बावजूद भाजपा सरकार के मंत्री एजुकेशन के देश को कहते हैं कि नीट में कोई धांधली नहीं है, जबकि फिफ्थ मई को एग्जाम, एट्थ मई को कलेक्टर के पास रिपोर्ट के बाद एफआईआर दर्ज हो गई थी ऑन एट्थ मई। तो इतना झूठ क्यों? मेरा तीसरा सवाल है कि मोदी जी और उनका ट्विटर नीट मसले पे क्यों चुप रहे? चौथा सवाल है, सारी नीट की गाइडलाइन को ताक पे रखते हुए एक ऐसी जय जलाराम संस्था कि जो धांधली करती है, गलत करती है और उसको हाईकोर्ट के उसके में इसके खिलाफ पिटिशंस होती है और इसके वो लाखों रुपया दंड भरना पड़ा, ऐसी संस्था को नीट जैसी सेंसिटिव एग्जाम का सेंटर जय जलाराम को क्यों दिया? मेरा अगला सवाल है कि अभी जो गुजरात में जांच हो रही है उसमें सिर्फ छोटी-छोटी मछलियों को पकड़ रहे हैं, बड़े मगरमच्छ को क्यों छोड़ा जा रहा है? क्योंकि नीट का सेंटर लाने वाले जय जलाराम, उसका चेयरमैन मोदी जी के साथ खड़े हैं। Main accused number 1 and 2 वो दोनों जय जलाराम के एक प्रिंसिपल और दूसरे प्रोफेसर हैं। मेरी संस्था में, मेरे सेंटर में मेरे कर्मचारी ऐसी धांधली करें, क्या मेरी जानकारी के बिना यह संभव है? जब ये चेयरमैन इतना पावरफुल है कि प्रधानमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी की खास एक वक्त में रही मंत्री जी स्मृति ईरानी जी के करीबी रहते हैं, तो क्या इसीलिए आप इसको नहीं टच कर रहे हो? उस जय जलाराम ट्रस्ट के, एजुकेशन ट्रस्ट के चेयरमैन, जो फैमिली ट्रस्ट है, कोई ट्रस्ट नाम बनी है, ये ट्रस्टवर्दी है ही नहीं, उस चेयरमैन को अभी तक क्यों गिरफ्तार नहीं किया है? मेरा एक और सवाल है कि इसी मुझे मिली है इंफॉर्मेशन कि जय जलाराम एजुकेशन को गुजरात में गुजसैट जैसी और दूसरी सेंसिटिव एग्जाम्स उसका भी सेंटर दिया गया था, तो सरकार जवाब दे कि इसको और कितने सेंटर दिए गए थे। इसमें एक एक्यूज ने अपनी बेल एप्लीकेशन में लिखा है कि दूसरे जो एक्यूज्ड है, माने जिस, जिस जिन्होंने पैसे इकट्ठे किए थे उनमें से एक ने अपनी बेल एप्लीकेशन में लिखा है कि नंबर 1 एंड 2, माने जो जय जलाराम के लोग हैं वो तो सिर्फ यही नहीं, यूपीएससी के हो, गुजसैट के हो, कैट के हो, सभी पेपर्स को पैसे लेके सेट करते थे, हम तो इनकी चाल में एक छोटे मोहरे हैं, तो हमें बेल दे दो। तो इनकी भी जांच होनी चाहिए। और मेरा आखिरी सवाल है कि नेट पे कुछ चीजें तो मिली है मुझे, भाजपा डिक्लेयर करे कि जय जलाराम एजुकेशन से भाजपा के धन संग्रह में, उनके फंड में कितने पैसे जय जलाराम ने दिए हैं, ऑफिशियल और अनऑफिशियल, वो देश की जनता को बताएं। ये मेरे कुछ सवाल हैं। आ, सरकार पार्लियामेंट में राहुल गांधी जी को, राज्यसभा में हम लोगों को, किसी को लोकसभा हो या राज्यसभा, नीट पे चर्चा इसीलिए नहीं देना चाहती है क्योंकि ये सरासर सरकार में बैठे लोग और उनके चट्टे बट्टों ने लाखों विद्यार्थियों का भविष्य बर्बाद किया है। और इतना सबूत, और ये भी डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस कहते हैं कि इस तरह से ये नीट की एग्जाम में धांधली हुई है, तो मैं नहीं मानता हूं कि अब कोई भी द्वार ऐसा बचा है कि जहां से सरकार अपनी चमड़ी को बचा सकती है।